Hello guys, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि 14 दिसंबर से छत्तीसगढ़ आईटीआई खुलने जा रहा है। एक जारी आदेश के अनुसार 14 दिसंबर से आईटीआई की अंतिम परीक्षा वाले जितने भी परीक्षार्थी हैं उनके लिए आईटीआई खोले जाने की अनुमति जारी हुई है। वीडियो में आगे जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि इसी तरह के नए नए वीडियो आप तक पहले पहुंच सके। दोस्तों, अब आते हैं हम अपने वीडियो की ओर। दोस्तों, एक पीडीएफ जारी हुई है आदेश, जिसमें साफ लिखा हुआ है कि अंतिम परीक्षा फाइनल एग्जाम में शामिल होने वाले परीक्षार्थियों के प्रायोगिक परीक्षण पूर्ण कराने हेतु आईटीआई खोले जाने की बाबत। ये छत्तीसगढ़ के आईटीआई के जितने भी आईटीआई हैं उनके लिए एक आदेश जारी हुई है, जिसमें अंतिम वर्ष की जो परीक्षा में शामिल होने वाले विद्यार्थी हैं उनके लिए आदेश हैं। दोस्तों, हम अब नीचे आ जाते हैं। उपरोक्त विषय अंतर्गत संदर्भित आदेश के परिपालन में लेख है कि आईटीआई के ऐसे परीक्षार्थी जिनका अंतिम परीक्षा फाइनल एग्जाम केंद्र सरकार द्वारा शीघ्र आयोजित किया जाना है, उनके लिए प्रायोगिक परीक्षण पूर्ण कराने हेतु प्रायोगिक परीक्षण संस्थाओं को खोलने जाने की अनुमति प्रदान की गई है। अतः अपने प्रभार क्षेत्र अंतर्गत संचालित संस्थाओं को ऐसे परीक्षार्थी जिनकी अंतिम परीक्षा फाइनल एग्जाम केंद्र सरकार द्वारा शीघ्र आयोजित किया जाना है के प्रायोगिक परीक्षण पूर्ण कराए जाने के लिए दिनांक चौदह बारह दो हज़ार बीस को खोला जाना सुनिश्चित करें। संस्था को खोलने के पूर्व एवं प्रशिक्षण के दौरान सभी भवनों में केंद्र सरकार द्वारा राज्य में कोरोना संक्रमण के बचाव के निर्देशों के अनुरूप सैनिटाइजर पूर्ण कराए जाएं तथा कोरोना संक्रमण के बचाव के लिए केंद्र सरकार एवं राज्य सरकार द्वारा समय समय पर जारी किए गए नए निर्देशों परिपृष्ठ एक उल्लेखित का पालन करना सुनिश्चित करें। अन्य परीक्षार्थियों के लिए ऑनलाइन प्रशिक्षण पूर्ववत जारी रहेगा। तो दोस्तों, इस जारी आदेश के अनुसार जो आईटीआई के अंतिम विद्यार्थी हैं उनके लिए एक आदेश जारी हुई है जिसमें 14 दिसंबर से खुलने की संभावना है। दोस्तों, तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाएं।